जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Alka india company के बारे में। ये वही Alka india company है जिसमें पिछले सात महीनों से trading बंद है। trading क्यों बंद है? क्योंकि सेबी ने इसको जीएसएम की श्रेणी में डाला हुआ है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अभी ये स्टॉक जीएसएम की सिक्स श्रेणी में है, यानी कि जीएसएम स्टेज सिक्स में है। और आपको पता है कि जब कोई स्टॉक जीएसएम फोर स्टेज से ऊपर चला जाता है तो उसमें trading बंद हो जाती है। पिछली बार इस स्टॉक में दो मई दो हज़ार बाईस को trading हुआ था, यानी कि तकरीबन छः सात महीनों से इस स्टॉक में आप देखेंगे तो trading बंद है। अब देखिए, कोई भी स्टॉक जीएसएम की श्रेणी में क्यों जाता है, इसके ऊपर एक लंबी चौड़ी बहस की जा सकती है। लेकिन आपको जानकारी के लिए बता दूं कि जीएसएम की श्रेणी में वही स्टॉक जाते हैं सामान्यतः जो छोटी कंपनियां होती हैं, जो पेनी स्टॉक होते हैं, क्योंकि इसके प्राइस में अचानक बहुत ज़्यादा मूवमेंट आ जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा प्राइस बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा प्राइस डाउन चला जाता है। इसी को जाँच परख करने के लिए कहीं कोई इसमें मैनिपुलेशन तो नहीं हो रहा है, सेबी क्या करते हैं, किसी स्टॉक को जीएसएम या एसएम लिस्ट में डाल देती है। अब किसी स्टॉक को जब जीएसएम या एसएम लिस्ट में डाला जाता है तो उसको समय समय पर पेनाल्टी देनी होती है। और कोई भी स्टॉक जो होता है जो बीएसई या एनएसई पर लिस्ट होता है तो समय समय पर उसको बीएसई एनएसई की फ़ीस भी भरनी होती है। अब यहाँ आपको समझना होगा कि जब कोई स्टॉक में trading बंद है, उसकी कमाई बंद है, तो पैसा तो आ नहीं रहा है, इसके अलावा इसको पेनाल्टी भी देनी है और बीएसई एनएसई के एक्सचेंजेस का जो फीस होती है उनसे भी देना है। तो यहाँ पर हर एक सिक्स मंथ पर, हर एक छः छः माह पर इसकी मॉनिटरिंग की जाती है कि इसका जो भी बकाया है, जो भी पेमेंट करना है वो क्लियर हुआ कि नहीं। यदि नहीं हुआ रहता है तो हर एक छः छः माह पर फिर इसका जो रिस्ट्रिक्शन है, यानी कि जो अभी इस जीएसएम या एसएम लिस्ट में है, उसको फिर अगले छः माह के लिए बढ़ा दिया जाता है। तो यहाँ पर हमें समझना होगा कि अभी पिछले मई, पिछले सात महीनों से जैसे मैंने बताया कि ये स्टॉक जीएसएम की लिस्ट में है, तो अभी इसका छः सात महीना हो गया है, तो उम्मीद है कि दिसंबर में स्टॉक जीएसएम लिस्ट से बाहर आ जाएगा। यदि सब कुछ क्लियर रहा तब, यदि इसने अपना पेनाल्टी और जो भी फीस वगैरह भरना है भर दिया होगा तब। तो जब जीएसएम स्टेज से बाहर आएगा तो उसके बाद फिर इसमें trading संभव है। ये Alka india वही कंपनी है जो कि टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है। ये यार्न और फैब्रिक का मैन्युफैक्चर करती थी, यानी कि यार्न और फैब्रिक के टेक्सटाइल प्रोडक्ट के बनाती थी, उसको बेचती थी। कंपनी देखिए छोटी सी टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी थी, कंपनी पर लोगों को काफ़ी भरोसा था। ये कंपनी लोगों के भरोसा पर खरा उतरती भी, क्योंकि इसी साल जनवरी में इसने तकरीबन साढ़े पाँच रुपये का अपना आसपास का हाई बनाया था, जो काफ़ी अच्छा था। और लोगों ने गलती क्या किया कि इसके स्टॉक को बढ़ते हुए प्राइस को देखकर इसमें एंट्री ले लिया था। मैं उम्मीद करता हूँ आप में से बहुत से लोगों ने इस स्टॉक के बढ़ते हुए प्राइस को देखकर एंट्री लिया होगा। तकरीबन चार पाँच रुपये के आसपास आप में से बहुत से लोगों ने इस स्टॉक को बाई किया होगा। और अभी आप में से बहुत से लोग तकरीबन पचास से साठ परसेंट के लॉस में चल रहे होंगे, क्योंकि वहाँ से देखेंगे अपने हाई से तो यह स्टॉक अभी तकरीबन आधा से ज़्यादा टूट चुका है। पिछली बार जब इस स्टॉक का लास्ट trading हुआ था जब इस स्टॉक में, तो वहाँ पर जहाँ पर इसने क्लोजिंग दिया था दो रुपये, दो अढ़ाई रुपये के आसपास, अभी भी देखेंगे तो ये स्टॉक का प्राइस वहीं पर है, क्योंकि इसमें trading नहीं हो रहा है। अब एक काम की बात समझिए, जब मान लीजिए ये स्टॉक दिसंबर में यदि जीएसएम की सिक्स स्टेज से बाहर आ जाता है और उसमें trading शुरू भी हो जाती है, तब भी आपको कोई खास फ़ायदा इसमें होने वाला नहीं है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि इस स्टॉक से अपना मुंह मोड़ लेना चाहिए, इससे उम्मीद छोड़ देना चाहिए। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अभी ये स्टॉक कंसोलिडेशन रेंज में है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं।
और जब ये स्टॉक में trading शुरू होगा तो जो लोग भी फंसे हुए हैं वो निकलना चाहेंगे। तो जब लोग इसमें से निकलना चाहेंगे तो अपना शेयर बेचेंगे। जब बहुत से लोग इस स्टॉक के शेयर बेचेंगे तो प्राइस फिर नीचे जाएगा। तो यदि आप इसमें बने रहेंगे तो आपको ज़्यादा लॉस हो जाएगा और वैसे भी पचास साठ परसेंट के लॉस में तो आप हैं ही। तो देखिए इस स्टॉक से आप दूरी बना लीजिए, क्योंकि ऑलरेडी बहुत लॉस हो गया और ज़्यादा लॉस अगर trading शुरू भी हो जाती है तो आप लेना नहीं चाहेंगे। इसीलिए मैं हमेशा बार बार कहता हूँ कि इस शेयर बाज़ार में हमेशा वही पैसा लगाइए जो आप भूल जाने के लिए तैयार हो, क्योंकि शेयर बाज़ार में कुछ भी फिक्स नहीं है। कोई भी स्टॉक कितना भी बढ़िया हो, कितना भी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हो, उसके साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस स्टॉक के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई आप समझ पा रहे होंगे, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। फिर भी मन में कोई कन्फ्यूजन है, कोई सवाल है तो उस comment में ज़रूर पूछिए, मैं उसको, उस कन्फ्यूजन को और आपके प्रश्न के जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। यदि आप चाहते हैं मुझसे पर्सनली जुड़कर बातें करने के लिए तो आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप Angel One के साथ अपना Free Demat Account ओपन करा सकते हैं। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।